Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग से आपकी जो aps की भर्ती है, जिसका इंतज़ार बहुत लंबे अरसे से हो रहा था, तो उसके लिए जो ऑफिशियल नोटिस है वो आयोग ने जारी कर दिया था कि इसका जो आपका नोटिफिकेशन है वो सितंबर माह में जारी कर दिया जाएगा। तो जो भी बच्चे इस वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे थे बहुत लंबे अरसे से, तो उनके लिए तो ये सुनहरा अवसर है ही। लेकिन जिन बच्चों को ये जानकारी नहीं थी कि ऐसी भी कोई भर्ती आती है, या जो अभी ग्रेजुएट होके आए हैं और वो सरकारी सेवाओं में जाना चाहते हैं, इन सेवाओं में जाना चाहते हैं और उन्हें इस भर्ती के बारे में अभी जानकारी हुई है और कह सकते हैं कंप्लीट जानकारी नहीं है, तो इस एक वीडियो में हम आपके सारे जो डाउट हैं वो क्लियर करने वाले हैं। जो इस वैकेंसी से संबंधित जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें इसमें आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, जिससे कि आपको इसके बारे में सारी चीज़ें अच्छे से पता हों। फिर आप ये देखें कि आपको इसकी तैयारी करनी है या नहीं करनी है, इसका जो फॉर्म है फिल करना है या नहीं करना है, या अदर जो वैकेंसी आ रही है जैसे समीक्षा अधिकारी की, सहायक समीक्षा अधिकारी की, या फिर अदर जो एग्ज़ाम है उनकी तैयारी करनी है। तो आप इस वीडियो को एक बार ध्यान से देख लें और aps के बारे में सारी जो जानकारी है वो ध्यान से समझ लें कि कैसे क्या होता है। शॉर्ट हैंड वगैरह के बारे में ज़्यादा कंफ्यूज जो है वो बच्चे रहते हैं, तो इस एक वीडियो में हम आपके सारे जो प्रश्न हैं वो यहाँ पर क्लियर कह सकते हैं सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर बात करें कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो कब आएगा और शॉर्ट हैंड नहीं आती है तो क्या अभी जो शॉर्ट हैंड है वो सीखी जा सकती है, एज क्या रहती है, शॉर्ट हैंड के लिए हमें एग्ज़ाम के बाद कितना जो समय है वो मिलेगा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। योग्यता क्या रहती है और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि फॉर्म फिल होगा तो एग्ज़ाम कब होगा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। एक एक करके आपके जो सारे क्वेश्चन हैं वो यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले अगर बात की जाए नोटिफिकेशन की कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो कब आएगा, तो ये तो ऑफिशियल नोटिस जारी हो गया था कि आपका 300 पदों के लिए जो आपकी वैकेंसी है वो आने वाली है। तो 300 पदों के लिए आपकी जो वैकेंसी है वो आने वाली है और इसका जो नोटिफिकेशन है वो सितंबर माह में सेकंड वीक में आपका जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर एक एक चीज़ जो है क्लियर करके लिख दी है कॉपी में, ताकि आप लोग अच्छे से देख लें और समझ लें। तो नोटिफिकेशन आपका सितंबर सेकंड वीक में आ जाएगा।
इसके बाद नोटिफिकेशन आने के बाद आपको जो है एक माह का समय कह सकते हैं कि आपको मिलेगा फॉर्म फिल करने के लिए। उसमें आप सारी चीज़ें जो भी जैसे भी आपको फॉर्म फिल करना है या नहीं करना है, वो आपका जो निर्णय है, आपकी तैयारी है कितनी अच्छी है या कितनी नहीं, उस हिसाब से आप अपना जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। आगे बात करें कि शॉर्ट हैंड नहीं आता है, अभी आपको शॉर्ट हैंड बिल्कुल भी नहीं आता है, या शुरुआत करने की सोच रहे हैं या जाना स्टार्ट किया है, जो भी कह सकते हैं, या जिन्हें अभी इस वैकेंसी के बारे में, इतनी अच्छी वैकेंसी के बारे में पता चला है, तो क्या वो फॉर्म फिल करें या नहीं करें, क्योंकि शॉर्ट हैंड तो आता नहीं है और इसमें जो मेन चीज़ है वो शॉर्ट हैंड ही है। अगर शॉर्ट हैंड नहीं आता है तो आप फेल हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि शॉर्ट हैंड का कोई डिग्री या डिप्लोमा होता है कि वो आपको फॉर्म फिल करते समय लगाना है, नहीं, एक जो आपका एग्ज़ाम है, पेपर होगा, उसमें आपकी शॉर्ट हैंड करवाई जाएगी। तो अगर आप वहाँ पर परफॉर्मेंस नहीं कर पाए तो फिर नहीं। तो क्या फॉर्म फिल कर सकते हैं? तो जी हाँ, अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है या नहीं आती है, फॉर्म तो फिल कर ही सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट फिर क्या ही मतलब है ऐसे फॉर्म फिल करने का। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि शॉर्ट हैंड नहीं आता है तो क्या वो फॉर्म फिल करें या नहीं। तो देखिए, अभी आपके पास समय है और अगर आप इच्छुक हैं कि आप शॉर्ट हैंड सीख सकते हैं तो आप इसका जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अन्य एग्ज़ाम में बिज़ी हैं, जैसे कि आर ओ आर ओ का कह सकते हैं, पी सी एस के लिए लगे हुए हैं या अदर कोई एग्ज़ाम है, तो फिर शॉर्ट हैंड सीखने के लिए आपको अलग से जो कह सकते हैं कम से कम नहीं तो डेढ़ से दो घंटे तो चाहिए। कोचिंग जाएंगे, फिर खुद से प्रैक्टिस करना, ये सारी चीज़ें कम से कम दो घंटे तो उसके लिए अलग से चाहिए। और अगर अभी शून्य से शुरू करेंगे तो आपको कम से कम एक साल जो है वो लग जाएगा, एक साल लग जाएगा। हो सकता है आप बहुत अच्छे हों तो आठ महीने में या छः महीने में सीख जाएं, लेकिन कह सकते हैं कि एक साल का समय जो है वो लगता है। तो क्या आप ये तैयार हैं इसके लिए कि आप एक साल इसको देंगे, मतलब इतना समय देंगे और इतने में हो जाएगा? अगर आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो निश्चित तौर पे आप इसका जो फॉर्म है वो फिल कर दीजिए, स्टेनो सीखते रहिए, बाकी तो जो होगा तो वो आगे होगा ही। अब अगर अगली बात की जाए कि शॉर्ट हैंड के लिए हमें समय कितना मिलेगा, क्योंकि आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इच्छुक हैं, इतनी अच्छी वैकेंसी है, बहुत लंबे समय बाद आ रही है, तो कितना जो समय है वो मिलेगा हमें और क्या हम शॉर्ट हैंड सीख सकते हैं। तो अगर सबसे पहली बात की जाए कि कितना समय मिलेगा, तो देखिए आपका सितंबर में सेकंड वीक में बोला है कि आपका जो नोटिफिकेशन है वो आएगा। इसके बाद अक्टूबर तक आपके जो फॉर्म है वो फिल किए जाएंगे। इसके बाद नवंबर, दिसंबर और जनवरी, तो पूरा अभी से लेकर अगर कह सकें तो आपके पास चार महीने तो ये हैं जब आपका प्री का जो एग्ज़ाम है वो होगा।
जनवरी में आप मान सकते हैं कि प्री का जो एग्ज़ाम है वो आपका करवाया जाएगा। तो अभी से अगर आप सीखना शुरू करते हैं तो चार महीने का समय तो ये है आपके पास। इसके बाद जो चीज़ होगी वो होगी इसके रिज़ल्ट की। तो रिज़ल्ट आने में कम से कम कम से कम कह सकते हैं कि दो महीने का जो समय है वो लगेगा। हालांकि आयोग जो है पैंतालीस दिन में आपका जो रिज़ल्ट वगैरह है वो दे देता है प्री का, लेकिन आप डेढ़ से दो महीने मान सकते हैं, क्योंकि और भी बहुत सारी जो वैकेंसियाँ इस समय आ रही हैं, जैसे कि समीक्षा अधिकारी की भी है और भी बहुत सारी जो वैकेंसी हैं वो आई हुई हैं। ऐसा नहीं है कि केवल एक ही वैकेंसी है। तो दो महीने का जो समय है वो आपका जो प्री का रिज़ल्ट देने में है वो आयोग को लगेगा। तो आपके पास टोटल छः महीने हो गए। और रिज़ल्ट आते ही तो आपको नहीं बता दिया जाएगा कि आपका शॉर्ट हैंड इस दिन होगा या उस दिन होगा। उसके एक से डेढ़ महीने बाद हो सकता है दो महीने बाद कि आपको जो डेट है या आपका जो एग्ज़ाम अनाउंस किया जाए शॉर्ट हैंड के लिए कि कब इसका जो वो होगा। क्योंकि आप आर ओ आर ओ में भी देखते हैं कि टाइपिंग वगैरह के लिए बाद में कितने दिनों बाद बुलाया जाता है। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होने वाली है कि आपका प्री का जब रिज़ल्ट आ जाएगा उसके बाद शॉर्ट हैंड वगैरह के लिए आपको बाद में बुलाया जाएगा और उसके लिए भी कम से कम कह सकते हैं डेढ़ से दो महीने। तो आप कम से कम अगर दो महीने यहाँ ऐड कर लेंगे तो टोटल आपके पास आठ महीने ये हो जाएंगे। तो आज से अगर डिसाइड करें तो आपके पास आठ महीने हैं शॉर्ट हैंड सीखने के लिए। तो अब देख लीजिए कि आप क्या करना चाहते हैं, कि शॉर्ट हैंड सीखना चाहते हैं एक से दो घंटे लगातार, आप एक घंटा तो नॉर्मल सा बात है अगर आप कोचिंग वगैरह जाएंगे, क्योंकि बिना उसके तो होगा नहीं। बट अगर आप कहीं दूर दराज गांव क्षेत्र से हैं या ऐसी जगह हैं जहाँ शॉर्ट हैंड नहीं है, क्लासेस वगैरह नहीं है, वहाँ कोचिंग नहीं है, तो आप यूट्यूब वगैरह से कर सकते हैं, सब कुछ अवेलेबल है इस समय। तो भी आप एक आध घंटे इसको देंगे, एक आध घंटे प्रैक्टिस करेंगे तो दो घंटा तो कम से कम आपको इसको देना ही पड़ेगा। और अगर आपके पास पर्याप्त इतना समय है कि आप दो घंटे शॉर्ट हैंड सीखें, फिर आप जो सिलेबस है कि आप जो जीएस वगैरह हिंदी वगैरह वो पढ़ लें, तो फिर आपके ऊपर है। तो इतना समय है और निश्चित तौर पर इतने समय में शॉर्ट हैंड सीखी जा सकती है अगर आप मन लगाकर और अच्छे से करें, फोकस्ड रहकर करें। वरना अगर केवल ऐसे ही लिबिर लिबिर करना है तो कुछ नहीं हो पाएगा, है ना। तो आपके पास आठ सम, जो आठ घंटे हैं, सॉरी आठ महीने हैं शॉर्ट हैंड के लिए। तो देख लीजिए क्या करना है और क्या नहीं करना है। अब आगे बात करें कि इसमें एज वगैरह क्या होती है, तो इक्कीस से चालीस वर्ष की आयु के जो विद्यार्थी हैं वो इसमें जो फॉर्म फिल है वो कर सकते हैं। योग्यता की बात की जाए तो आपका सिंपल जो स्नातक है वो मांगा गया है। आपने B A, B B com, B S C जो भी किया हो, इंजीनियरिंग वगैरह कुछ भी की हो आपने, स्नातक मांगा गया है। इसके साथ आपके पास ट्रिपल सी का डिप्लोमा होना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि ट्रिपल सी ही हो, उसके समकक्ष भी आपके पास तीन महीने का कोई भी डिग्री या डिप्लोमा हो सकता है, ठीक है। तो आप एलिजिबल हो जाएंगे। शॉर्ट हैंड तो मांगी ही गई है आपसे और हिंदी टाइपिंग भी आपसे करवाई जाएगी। अगर शॉर्ट हैंड और हिंदी टाइपिंग नहीं कर पाएंगे तो आपके मार्क्स उतने अच्छे नहीं आएंगे, और मार्क्स नहीं आएंगे तो आप फेल हो जाएंगे। फेल हो जाएं तो क्या है, फिर से नोटिफिकेशन का इंतज़ार और फिर से वही सारा चीज़ें। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर बता दी हैं।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी OTR। अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं, UPPSC का कोई भी अगर आपको फॉर्म फिल करना है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का आपको कोई भी फॉर्म फिल करना है, तो अब आगे से OTR का सिस्टम जो है लागू है। तो ये तो हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है कि OTR अभी कर ले, फॉर्म का इंतज़ार ना करें, क्योंकि बाद में सर्वर वगैरह बहुत बिजी हो जाता है, डाउन हो जाएगा, वेबसाइट बहुत ओवरलोड हो जाता है उस पर, जिसकी वजह से फिर समस्याएं होती हैं। तो OTR अभी फिल कर लें, चाहे आप समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी यानी कि आर ओ आर ओ का इंतज़ार कर रहे हो, या PCS का कर रहे हो, या फिर ये आपकी जो aps की भर्ती है इसका कर रहे हो, किसी का भी कर रहे हो, आप OTR तो सबसे पहले कर ही लें और अपना जो रजिस्ट्रेशन करना है वो सारी चीज़ें, फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे जो बाकी वैकेंसी आएंगी उनका फॉर्म फिल करने के लिए, क्योंकि OTR के माध्यम से ही आपका जो फॉर्म है वो फिल होगा, बिना इसके कुछ नहीं हो सकता है। और OTR fill होने के बहत्तर घंटे बाद आप कोई जो फॉर्म है वो भर सकते हैं। तो अभी काफ़ी समय, फिर पता चला वैकेंसी लगातार आ रही है और लोड ज़्यादा हो जा रहा है, और बाकी बच्चे OTR करेंगे फिर फॉर्म फिल करेंगे, तो इसी सब में और ज़्यादा जो लोड है वो होगा। बात करें aps की, तो aps का जो पे स्केल है वो आपका अड़तालीस सौ ग्रेड पे है, यानी कि इतना सुनहरा और इतना अच्छा मौका जो है इतनी अच्छी वैकेंसी के लिए, और गजटेड आप ऑफिसर मतलब कि अड़तालीस सौ ग्रेड पे की आपको जो नौकरी है वो मिल रही है। और अगर सैलरी की बात की जाए तो आपकी बहत्तर से पचहत्तर हज़ार के, यानी कि करोड़ नहीं हज़ार, बहत्तर से पचहत्तर हज़ार के समथिंग आपकी जो सैलरी है वो भत्ते वत्ते सब जोड़ने के बाद बन जाती है। तो क्या ही कहने। बात करें अगली कि इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, क्योंकि बच्चों के मन में डाउट रहता है कि आखिर अगर इसका नोटिफिकेशन अभी आएगा तो एग्ज़ाम कब तक होगा, कितना समय मिलेगा तैयारी के लिए, क्योंकि आपका जीएस वगैरह ये सारी चीज़ें आनी है और UPPSC करवा रहा है तो अच्छे लेवल पर होता है। तो एग्ज़ाम की अगर बात की जाए तो आपको पहले ही बताया है कि जनवरी के पहले तो कोई संभावना नहीं है आपकी कि इसका एग्ज़ाम जो है हो जाएगा। तो जनवरी आप मान सकते हैं कि जनवरी से फरवरी का भी समय लग सकता है, क्योंकि अदर जो एग्ज़ाम है वो भी हैं UPPSC को जो करवाने, लेकिन जनवरी का आप अपना जो टारगेट है वो बनाकर चल सकते हैं। तो जनवरी में आपका जो एग्ज़ाम है वो हो सकता है। एक चीज़ और कि फ़ाइनल जो मेरिट है वो कितने में से बनती है, यानी कितने नंबर में से आपकी जो फाइनल मेरिट वगैरह है वो बनती है, कट ऑफ कितनी जाती है। तो देखिए प्री का तो कोई महत्व तो होता नहीं है, प्री एग्ज़ाम आपका सॉरी ये आपकी फाइनल मेरिट की बात की जा रही है, समीक्षा अधिकारी में प्री का नहीं होता है। इसमें अगर आपकी बात की जाए कि फाइनल मेरिट जो है कितने में से बनेगी, तो यहाँ पर आपके चार जो पेपर हैं वो हम जो सिलेबस वगैरह है वो सारी चीज़ इसमें बताने वाले, उसके अकॉर्डिंग आपको जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो दिखाने वाले। तो उससे आप देखेंगे कि जो फाइनल मेरिट है वो कितने में बनती है और क्या होता है। तो ये देखिए, अगर एग्ज़ाम पैटर्न की बात की जाए यहाँ पर कि तो ये देखिए, ये यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न है जो वो दिया हुआ है। यहाँ पर गलती से हो सकता है आपको ना पता चले, लेकिन ये एन लिखना था और यहाँ पर एम जो है वो लिख गया है। तो पैटर्न है, एग्ज़ाम पैटर्न। तो अगर एग्ज़ाम पैटर्न की बात की जाए कि वो क्या है, तो ये देखिए आपका जो जीएस है उसमें आपका पहला जो पेपर है वो होगा जीएस का। इसमें आपके हंड्रेड मार्क्स के जो जीएस के क्वेश्चन हैं वो पूछे जाएंगे। और ऐसा नहीं कि जीएस में केवल जीएस ही आपका आता है, जीएस में आपका रीजनिंग और मैथ्स के भी दस से बारह क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे। तो पेपर वन जो है आपका वो जीएस का होगा। दो घंटे का आपको समय जो है वो दिया जाएगा। दो घंटे का जो समय है वो आपको मिलने वाला है इसमें। और ऑब्जेक्टिव टाइप आपका जो ये पेपर है वो होता है। और दूसरा जो आपका पेपर है वो हिंदी का होगा। तो जो सेकंड पेपर है वो आपका हिंदी का रहने वाला है। इसमें आपका सौ नंबर का आपका जो हिंदी है वो पूछा जाएगा, जिसमें से आपका पच्चीस नंबर का ऐसे वगैरह आता है और पचहत्तर में बाकी जो हिंदी के टॉपिक्स हैं वो आपको जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो दिए जाते हैं। और इसमें आपका तीन घंटे का जो समय है वो रहता है। और ये तीन घंटे आपको क्यों दिया जाता है? क्योंकि ये सब्जेक्टिव टाइप आपका जो पेपर है वो होता है। जो जीएस का है वो ऑब्जेक्टिव टाइप जो पेपर है वो होता है ओएमआर में। और ये सारा चीज़ें ऑफलाइन होनी है, कोई भी कंप्यूटर बेस्ड नहीं है। कंप्यूटर बेस्ड इसलिए नहीं है क्योंकि सौ नंबर का आपका, सॉरी, जो कंप्यूटर का प्रैक्टिकल है वो अलग से होने वाला है। तो इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप सारी चीज़ें रहती हैं। पेपर जो थर्ड है वो आपका होता है, जिसमें आपकी शॉर्ट हैंड की जो स्पीड वगैरह है वो चेक की जाती है, उसके अकॉर्डिंग नंबर वगैरह दिए जाते हैं आपको। और जो टाइपिंग है वो होती है। तो शॉर्ट हैंड आपकी जो है यहाँ पर एक तो हिंदी शॉर्ट हैंड है और एक इंग्लिश है, लेकिन आपकी यहाँ पर जो है हिंदी शॉर्ट हैंड मांगी जाती है। लेकिन अगर आपको इंग्लिश शॉर्ट हैंड भी आती है तो आपको जो एक्स्ट्रा भत्ते वगैरह हैं वो मिल जाते हैं, कुछ बेनिफिट्स एक्स्ट्रा जो हैं वो मिल जाते हैं अगर आपको इंग्लिश टाइपिंग भी, सॉरी इंग्लिश शॉर्ट हैंड भी आती है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। और टाइपिंग की बात की जाए आपकी, तो टाइपिंग आपकी जो हिंदी है वो हिंदी में होती है, ठीक है। टाइपिंग आपकी हिंदी में होगी। और पूछे अगर टाइपिंग का फ़ॉन्ट क्या रहेगा, तो जो टाइपिंग का फ़ॉन्ट है वो आपका कृतिदेव या फिर मंगल जो है वो होता है। और अगर आपको दोनों में से कोई नहीं आती है, सीखना चाहते हैं तो मंगल सीख लीजिए, ये थोड़ी सी कह सकते हैं आसान है कृतिदेव की तुलना में। तो आप मंगल जो टाइपिंग है वो अभी से सीखना स्टार्ट कर देंगे। और टाइपिंग आपकी 25 वर्ड प्रति मिनट जो आपकी टाइपिंग है वो मांगी जाती है, 25 की आपकी स्पीड होनी चाहिए। बाकी इसमें ये आप साइड में देख रहे होंगे कि स्पीड के अकॉर्डिंग आपको अंक भी इसमें दिए जाएंगे। अगर आपकी पंद्रह से उनतीस के बीच में आती है तो दस नंबर, यानी कि आप फेल है कुल मिला के, ठीक है। बाकी ये यहाँ पर दिया हुआ है तीस से चौंतीस की स्पीड आती है तो ग्यारह नंबर, तो 25 के ऊपर आपकी स्पीड होनी चाहिए। अगर आप 25 के नीचे लाएंगे तो फिर कोई मतलब नहीं है, तो आपको 10 नंबर मिलेंगे। अगर आप 25 की भी लाएंगे तो 10 नंबर है ना, 26 27 28 29 तक की स्पीड लाएंगे तो 10 नंबर, 30 से 34 की लाएंगे तो 11 नंबर, 35 से 39 की लाएंगे तो 12 नंबर, 40 से 44 की लाएंगे तो 13 नंबर, 45 से 49 तक की स्पीड लाएंगे तो 14 नंबर, और 50 प्लस अगर आप स्पीड जो अपनी लेके आते हैं तो आपको 15 नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे, पूरे पूरे 15। ये आपकी टाइपिंग जो है 15 नंबर की होने वाली है। और शॉर्ट हैंड आपकी 135 नंबर की ये यहाँ पर होगी हिंदी में जो आपकी। तो इसमें शॉर्ट हैंड आपकी कितनी मांगी गई है स्पीड, तो ये रहती है 80 वर्ड प्रति मिनट। 80 की आपकी जो स्पीड है वो होनी चाहिए और 5 मिनट आपको बोला जाएगा। 5 मिनट में 400 शब्द के लगभग रहता है। इसके बाद आपको 1 घंटे का जो समय है दिया जाएगा। फिर आपने जो उर्दू में, अरबी में, फ़ारसी में जिस भी तरीके से चींटा की टांग, चींटी की टांग जो भी लिखा है उस आपको उस सब चीज़ों को आपको हिंदी में बढ़िया से सुव्यवस्थित सुंदर अक्षरों में लिखना है। 1 घंटे का उसमें आपको समय दिया जाएगा। फिर उसके अकॉर्डिंग आपके जो मार्क्स वगैरह है वो देखे जाएंगे कि कितने अच्छे से आपने शॉर्ट हैंड लिखी और फिर कितने अच्छे से आप वो सारी चीज़ें है ना उसको डिस्क्राइब वगैरह किया है। तो ये सारी चीज़ें इसमें रहती हैं। 80 की स्पीड आपकी जो है होनी चाहिए शॉर्ट हैंड की। अब आगे बात की जाए अगर चौथे पेपर की, वो होता है आपका कंप्यूटर का, और ये आपका होता है प्रैक्टिकल। तो ये प्रैक्टिकल होता है आपका कंप्यूटर का। इसमें आपका जो एम एस एक्सेल है, एम एस वर्ड है, पावर पॉइंट है या अदर जो छोटी छोटी सी चीज़ें हैं टाइपिंग से रिलेटेड भी, वो सारी चीज़ें आपसे इसमें पूछी जाएंगी। और ये कह सकते हैं कि ये आपका कंप्यूटर का प्रैक्टिकल है, 100 नंबर का होगा और 90 मिनट का आपको जो समय है वो दिया जाएगा। हो सकता है कोई सीट दे दे आपको एक्सेल में कि ऐसी हूबहू सीट बनाइए आप, उसमें कॉलम हो, रो, रो हो और भी बहुत सारे जैसे कि मार्कशीट वगैरह दे दी, या फिर अदर कुछ ऐसी चीज़ें जो है वो उसमें दे सकते हैं, या एम एस वर्ड में कुछ दे सकते हैं कि ऐसा आपको करके दिखाना है। ये सारी चीज़ें रहेंगी। तो 90 मिनट का जो आपको समय है वो दिया जाएगा और 100 नंबर आपके इसके इसमें रहने वाले हैं टोटल। तो ये आपका टोटल चारों पेपर का यहाँ पर बता दिया है। तो अब अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। अब जो सबसे लास्ट और अंतिम चीज़ है कि फाइनल मेरिट जो है वो कितने उससे बनती है, ये यहाँ पर आपको एग्ज़ाम पैटर्न बता दिया है। सब सौ सौ नंबर का यहाँ पर ये तीनों चीज़ें होती हैं आपकी। ये आपका 150 नंबर का टोटल हो जाता है ये। तो टोटल आपके 100, 200, 300, 400 और 450 नंबर ये हो जाते हैं। अब इसी में से आपको जो पास है वो होना रहता है। तो फाइनल मेरिट की अगर बात की जाए तो टोटल फाइनल मेरिट जो है वो आपकी होती है 450 नंबर की, और इसी में से आपकी जो कट ऑफ है वो बनेगी। तो आपको सभी में जो अच्छा स्कोर वगैरह है वो करके रखना है, जो चाहे जीएस हो चाहे हिंदी हो। अगर आप इसमें अच्छा स्कोर कर लेते हैं और शॉर्ट हैंड कह सकते हैं कि शॉर्ट हैंड भी अच्छे से निपटा लेते हैं, ऑब्जेक्टिव हिंदी को अगर छोड़ भी दीजिए और इनमें अगर आप अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपके फाइनल सिलेक्शन कोई रोक ही नहीं सकता कि अगर आपकी शॉर्ट हैंड वगैरह अच्छी है, हिंदी को भी थोड़ा अच्छा दे देते हैं और जीएस में भी थोड़ा अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपको कोई नहीं रोक सकता है। बाकी बाकी कंप्यूटर में हो सकता है कि बहुत से लोगों को दिक्कत हो, समस्याएं हों, लेकिन अगर आप शॉर्ट हैंड बेहतर तरीके से कर लें, शॉर्ट हैंड में आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दें, टाइपिंग तो हो सकता है आप सीख ही लें, दस नंबर तो कम से कम ले ही आएंगे, ज़्यादा ध्यान देने का उतना नहीं रहेगा। बाकी अगर आपने सौ मार्क्स का ये हिंदी का है, इसमें भी थोड़ा बहुत अच्छा स्कोर कर लिया और जीएस में आपको कोई रोक नहीं सकता। बाकी सबसे अच्छा चीज़ है शॉर्ट हैंड, तो शॉर्ट हैंड में ज़्यादा से ज़्यादा आप समय है वो दीजिए, हिंदी को, जीएस को समय तो हालांकि सभी को देना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि कोई किसी से कम है, सभी एक दूसरे से ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन आपका शॉर्ट हैंड है वो आपको आगे रख सकता है रैंक अच्छी करने में भी और सिलेक्शन दिलाने में भी, और शॉर्ट हैंड ही आपको बाहर भी कर सकता है। तो ये जो सारे क्वेश्चन वगैरह थे आपके, वो सारे यहाँ क्वेश्चन आपको बता दिए हैं। अभी भी अगर आपका कोई कन्फ्यूज़न है, कोई भी आपकी क्वेरी है, तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you, मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार आपको मिलती रहे। Thank you.